देखिए, इन दिनों टेक्नोलॉजी ने बहुत बड़ी मदद की है। ज्यादातर हमें जो काम पहले हमारी कांस्टेबलरी लेवल की जो इंफॉर्मेशन होती थी, इंटेलिजेंस होती थी, उसी से पुलिसिंग का काम अच्छे ढंग से होता था। दुर्भाग्य से उसमें थोड़ी कमी आई है। इसमें कभी भी कॉम्प्रोमाइज मत होने देना। कांस्टेबलरी लेवल की इंटेलिजेंस पुलिसिंग के लिए बहुत आवश्यक होती है जी। इसमें कभी कमी भी मत, मत, मत आने देना। आपको अपने एसेट्स, अपने रिसोर्स, इसको जितना पनपा सकते हैं पनपा पर थाने के लोगों को बल देना चाहिए, उनको प्रोत्साहित करना चाहिए। लेकिन इन दिनों टेक्नोलॉजी इतनी बड़ी मात्रा में सरलता से उपलब्ध है, इन दिनों जितने भी क्राइम डिटेक्ट होते हैं उसमें टेक्नोलॉजी बहुत मदद कर रही है। चाहे सीसीटीवी कैमरा फुटेज हो, चाहे मोबाइल ट्रैकिंग हो, आपको बहुत बड़ी मदद करते हैं, अच्छी चीज है। लेकिन इन दिनों जितने पुलिस के लोग सस्पेंड होते हैं उसका कारण भी टेक्नोलॉजी है, क्योंकि वो कहीं बदतमीजी कर देते हैं, कुछ गुस्सा कर देते हैं, कहीं बैलेंस खो देते हैं, कभी आवश्यकता से अधिक कुछ कर देते हैं और दूर कोई वीडियो उतारता है, पता ही नहीं होता है, फिर वो वीडियो वायरल हो जाता है, फिर इतना बड़ा मीडिया का प्रेशर बन जाता है और वैसे भी पुलिस के खिलाफ बोलने के लिए ज्यादा लोग मिल ही जाते हैं। आखिरकार सिस्टम को उनको कुछ दिन के लिए तो सस्पेंड करना ही पड़ता है, पूरी कैरियर में एक धब्बा लग जाता है। जैसे टेक्नोलॉजी मदद कर रही है, टेक्नोलॉजी मुसीबत भी कर रही है और पुलिस को सबसे ज्यादा कर रही है। आपको ट्रेन करना होगा लोगों को, टेक्नोलॉजी का सकारात्मक अच्छे से अच्छा, ज्यादा से ज्यादा उपयोग कैसे हो, इस पर बल देना चाहिए। और मैंने देखा कि आपकी इस पूरी बैच में टेक्नोलॉजी के बैकग्राउंड वाले लोग बहुत हैं। आज इंफॉर्मेशन की कमी नहीं है जी। आज इंफॉर्मेशन का एनालिसिस और उसमें से सही चीज निकालना, बिग डाटा और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, सोशल मीडिया, ये चीजें अपने आप में आपके एक नए हथियार बन गए हैं।